भारतीय जनता पार्टी लोकसभा चुनाव 2024 के लिए अपनी कमर कस चुकी है और इसके मद्देनज़र क्षेत्रीय कार्य समितियां आयोजित की जा रही हैं। आज भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी कानपुर पहुंच रहे हैं। मंदाकिनी रॉयल होटल की हम तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, जहां पर क्षेत्रीय बैठक आज बुलाई गई है। सभी क्षेत्रीय पदाधिकारियों को यहां पर बुलाया गया है, जो विधायक हैं, एमएलसी हैं, राज्यसभा सांसद हैं, लोकसभा में सांसद हैं, तमाम पदाधिकारी क्षेत्रीय यहाँ पर मौजूद होंगे और 2024 में किस तरह से विपक्षियों से निपटना है, क्या रणनीति बनाई है बनानी है, उस पर चर्चा होगी। साथ ही मोदी सरकार के 9 साल पूर्ण हो रहे हैं, ऐसे में क्या कार्यक्रम 30 मई से 30 जून तक चलाए जाने हैं, इस पर भी गहन चर्चा होनी है। खुद प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी यहाँ पर मौजूद होंगे, क्षेत्रीय अध्यक्ष प्रकाश पाल अपनी टीम के साथ यहाँ पर मौजूद हैं और कुछ देर बाद जब प्रदेश अध्यक्ष यहाँ पर पहुँचेंगे तो यह बैठक शुरू होगी। लेकिन क्षेत्रीय टीम को बड़ी जिम्मेदारी सौंपने आज प्रदेश अध्यक्ष यहाँ पर आ रहे हैं, क्योंकि 2024 की चुनौती काफ़ी बड़ी मानी जा रही है और इस बड़ी जिम्मेदारी के लिए सभी पदाधिकारियों के सामने एक लक्ष्य होगा। उससे पहले 9 साल पूर्ण होने को लेकर के बड़ा व्यापक अभियान चलाया जा रहा है। एक महीने में एक महीने का पूरा ये अभियान होगा और उस अभियान में क्या-क्या रूपरेखा होगी ये प्रदेश अध्यक्ष अपने पदाधिकारियों को, अपने विधायकों को, उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री, केंद्र सरकार में जो मंत्री हैं, कानपुर बुंदेलखंड क्षेत्र के, उन सभी को बताया जाएगा। ये तस्वीर मंदाकिनी रॉयल होटल की है, जहां पर आज क्षेत्रीय कार्य समिति की का आयोजन किया जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी के प्रमुख चेहरे हैं जिन पर बड़ी जिम्मेदारियां हैं। 2024 के लक्ष्य को पाने के लिए बीजेपी तीन सौ पैंसठ दिन 24 घंटे सात चुनाव की तैयारी चुनावी मोड में कही जाती है और चुनावी मोड में रहने के चलते 2024 की जो लड़ाई है वो काफ़ी ज़्यादा अहम कही जा रही है। क्षेत्रीय बैठक आज आयोजित की जा रही है। क्षेत्रीय कार्य समिति में तमाम मुद्दे उठेंगे। निकाय चुनाव की जो बम्पर सफलता भारतीय जनता पार्टी को मिली है उस पर भी चर्चा होगी, लेकिन मुख्य एजेंडा 2024 के लक्ष्य को कैसे प्राप्त किया जाए, जो 80 में 80 सीटें उत्तर प्रदेश में रखी गई हैं वो कैसी जीती जाएं और 9 साल पूर्ण हो रहे हैं मोदी सरकार के, उसको लेकर के रूपरेखा जो खींची जाएगी, जो तमाम योजनाएं हैं, अभियान हैं, वो जनता के बीच कैसे ले जाए जाएंगे, उस पर आज चर्चा होनी है और 2024 के लक्ष्य को पाने के लिए भी तमाम कड़ी मशक्कत होगी। कानपुर से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।